प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो, सल्यूशन है, कहीं न कहीं उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आतमा अध्य बिल्कुल नहीं है, कभी नहीं है, किसी हालत में नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज है चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा एकदम डारिक बोलू दिल से बोलू मेरा पहला नाशनल अवार्ट जो मुझे आज हमारे आदरनी अराश्टर पती जी के हातों से मिलेगा मैं बता नहीं सकता कि कितनी खुशी हो रही है आपको बता जिस दिन इस नाशनल अवार्ट की अनाउस्मेंट हुई थी न उस दिन मैं अपनी माँ से बात करते हुए अपने बच्पन का एक दिन याद कर रहा था जिस दिन एक्जाम का रिजल्ट आया था और मेरे मांक्स बिलकुल अच्छे नहीं थे आप लोगों से जूट नहीं कहूंगा मैं उस कक्षा में फेल हो गया था रिपोर्ट कार्ड लाते हुए मैं ये सोच रहा था कि आज घर में बड़ी कुटाई होने वाली जा है उस दिन मेरे पिताजी ने मुझे सामने बिठाया और बड़ी शांती से कहा देखो बेटा तुम करना क्या चाहते हो ये बताओ मुझे बताओ करना क्या चाहते हो मैंने का पापा मैं स्पोर्ट में मन लगता है मेरा मैं खेल कूद करना चाहता, हम खिलाडी बनना चाहता, उन्होंने का ठीक है, फिर उसमें ध्यान दो, हम सपोर्ट करेंगे, साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो आप इश्वास निकरोगे, खेलते खेलते, मैं मार्शिल आर्ट करने लग गया, मैं मौडलिंग में आ गया, एक्टिंग शुरू कर दी, उन्होंने हर चीज में मुझे सपोर्ट किया अगर उस दिन मेरे पेरेंट्स ने ये ना समझाया होता कि मेरी स्ट्रेंथ किस चीज़ में है, तो आज मैं सोच भी नहीं सकता कि ये नैशनल अवार्ट कभी मेरे हाथ पर उटा ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक वज़े से सुना रहा हूँ, कुछ दिन पहले अकपार में मैंने पढ़ा था कि एक आयाईटी के स्टूडेंट्स ने फासी लगा के आत्मा अत्या कर ली, स्ट्रेस में था पढ़ाई के लिए उससे कुछ दिन पहले मुंबई में एक मैनेजमेंट स्टूडेंट ने एक फाइफ स्टा होटल के रूम से चलांग लगा कर अपनी जान दे दी, एक्जाम में फेल हो गया था मैं कहीं ये भी पढ़ रहा था कि करीब आठ लाख लोग हर साल वर्ल्ड में अपनी जान खुद ले लेते हैं और उसमें तकरीबन डेड़ लाख लोग सिर्फ हिंदुस्तान से होते हैं और यंग लोगों में आत्माहत्या के सबसे बड़े कारण जो होती है वो होती है पढ़ाई या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस क्यों तुम्हारी जान एक एक्जाम के माक्षीर से सस्ती हो गई है नहीं ऐसा क्या पढ़ाई कर रहे हो इससे तो देश के लिए सरहत पे जा कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार आपको पैदा करने वालों को जिंदगी का सबसे बड़ा दुख दे के मत जाओ और पेरेंट से भी यही कहूंगा यही पूछना चाहूंगा कि कहां गया वो जमाना जब आप लोग अपने बच्चों के साथ डिनर टेबल पे बैटके बाते किया करते थे पूछा करते थी कि कैसा चल रहा है आपके दोस कैसे है पढ़ाई कैसी चल र रहा है ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है तो आप फट से डॉक्टर को भुला लेते हो लेकिन अगर उसे दिमाग में स्ट्रेस हो तो हम बस एक लेक्चर जार देते हैं कहते हैं बटा नो थिंक पॉजिटिव बटा थिंक पॉजिटिव मेंटल हेल्थ के लिए भी डॉक्टर या कांसलर से हेल्प लेना उतना ही जरूरी है जितना और किसी तकलीफ के लिए इसमें कोई शरम की बात नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज़ है कोई स्ट्र अंदर घुलना उसको अंदर रखना दबा के रखना बिलकुल नहीं किसी दोस्त को बोल दो या अपने माबाप से शेयर करो मेरे एक फ्रेंड ने उस दिन WhatsApp पे एक बहुत काम की बात forward की थी एक hospital की open heart surgery unit के बाहर एक share लिखा हुआ था मैं आपसे share करना चाहता हूँ महाँ लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ तो आज खोलना ना पड़ता औजारों के साथ भईया मुझे एक promise करो कि आज please आज एक promise करो कि tension कोई भी हो solution है कहीं ना कहीं उसका solution है और वो solution आत्मा हत्या बिलकुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है अपना ध्यान रखो मिलते हैं फिर तिल देन next time goodbye जैहन कूआ झाय है झाल झाल